हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग स्टोरी लिखने जा रहे हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है all round knowledge. So friends, without wasting much time, let's get started now. एक आदमी अपने पड़ोसी के खेत से अनाज चुराया करता था। तो दोस्तों इसमें क्या है, पास्ट हैबिट है। और पास्ट हैबिट को दिखाने के लिए आप यूज टू का यूज कर सकते हैं। यूज टू, जैसे मैं जाया करता था, आई यूज टू गो। और दोस्तों कभी-कभी वुड का भी यूज होता है पास्ट हैबिट को दिखाने के लिए। और सिंपली आप वर्ब टू का भी यूज कर सकते हैं, यानी कि सिंपल पास्ट टेंस में। यहाँ पर यूज टू बेटर रहेगा। अब दोस्तों आप लोगों का सवाल रहता है कि सर सब्जेक्ट कैसे पता करें। तो दोस्तों सब्जेक्ट क्या है, जो काम करता है, काम करने वाले को ही कर्ता कहते हैं। तो यहाँ पर चुराने का काम कौन करता था, एक आदमी। हमेशा अपने मन में एक सवाल करेंगे, हु, कौन, तो आपको सब्जेक्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पर सब्जेक्ट है एक आदमी। अब दोस्तों चुराना का इंग्लिश क्या होता है, तो चुराना का इंग्लिश क्या होता है, स्टील। और इसका वर्ब फॉर्म क्या होता है, स्टोल, स्टोलन। और दोस्तों कभी-कभी हम लोग कमिट थेफ्ट का भी यूज करते हैं। कमिट थेफ्ट यानी कि चोरी करना। तो यहां पर लिखेंगे a man use to steal, चुराया करता था। क्या चीज चुराया करता था, अनाज, ग्रेन्स। कहां से, अपने पड़ोसी के खेत से, फ्रॉम his neighbours field. दोस्तों पड़ोसी के खेत, के के लिए अपस्ट्रोफी कोमा एस का यूज कर देंगे। अपना के लिए यहां पर हिज लिखेंगे। अ मैन के अनुसार सिंगुलर नंबर और मेल है, इसलिए यहाँ पर his use करेंगे। अपना का हमेशा इंग्लिश बदलता रहता है। जैसे मान लीजिए वह अपने घर में है, he is in his home.
तो यहाँ पर अपना के लिए his use हुआ है। मान लीजिए मैं अपने घर में हूँ, I am in my home, तो आई के अनुसार माई हो जाता है, वी के अनुसार आर हो जाता है, दे के अनुसार देयर हो जाता है, they are in their home. A man used to steal grains from his neighbour's field. और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो पर चलने वाले ऐड को पूरा जरूर देखेंगे। एक दिन वह अपने बेटे को भी अपने साथ ले गया जो आठ वर्ष का था। एक दिन यानी कि वन डे। अब दोस्तों यहाँ पर ले गया किस टेंस में? सिंपल पास्ट टेंस। और सिंपल पास्ट टेंस में हम लोग क्या यूज करते हैं? Subject plus verb two plus object. ले जाना का इंग्लिश क्या होता है? टेक। टेक का वर्ब टू क्या होगा? टुक। और किसको ले गया? अपने बेटे को, तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट। तो यहां पर लिखेंगे one day he took his son, जो आठ वर्ष का था, जो के लिए यहां पर लिखेंगे who, who was eight years old, अपने साथ with him. One day he took his son who was eight years old with him. आप चाहें तो विद हिम का यूज यहां पर भी कर सकते हैं। One day he took his son with him who was eight years old. बाप ने कहा बोरा पकड़ो, तब तक मैं पता लगा आऊं कि कोई मुझे देख रहा है या नहीं। तो यहां पर लिखेंगे द फादर सेड। दोस्तों जनरली फादर मदर के पहले द का यूज नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक खास पिता की बात कर रहे हैं जो कि इस स्टोरी में है और उसकी चर्चा पहले हो चुकी है, इसलिए उसे खास बनाने के लिए आप द का यूज कर सकते हैं। द फादर सेड बोरा पकड़ो, होल्ड द सैक। दोस्तों सैक का अर्थ बोरा भी होता है और यह एक वर्ब भी है जिसका अर्थ होता है नौकरी से निकाल देना। तो दोस्तों यहाँ पर है तब तक, यानी कि till then I find out whether someone is watching me or not. दोस्तों यहाँ पर की और यहाँ पर या रहने से वेदर और का यूज करते हैं। जैसे कृपया आप मुझे बताइए आप आ रहे हैं या नहीं, please tell me whether you are coming or not. The father said hold the sack till then I find out whether someone is watching me or not. थोड़ी देर बाद वह अपने बेटे से बोरा लेने और अपने बेईमानी का काम करने को लौटा। तो दोस्तों थोड़ी देर बाद यानी कि आफ्टर सम टाइम वह अपने बेटे से बोरा लेने और अपनी बेईमानी का काम करने को लौटा। तो दोस्तों इसमें मेन वर्ब क्या है? वह लौटा, ये हुआ मेन वर्ब। तो यहाँ पर लिखेंगे ही रिटर्न्ड। अब क्या करने लौटा? अपने बेटे से बोरा लेने। तो यहाँ पर लिखेंगे टू कलेक्ट। आप टेक का भी यूज कर सकते हैं। Collect the sack from his son, यानी कि अपने बेटे से, और बेईमानी का काम करने, and start his dishonest work. यहाँ दोस्तों एक तरह से टू छिपा हुआ है, and to start his dishonest work. यहाँ पर ऑलरेडी टू यूज हुआ है, इसलिए आप यहाँ पर नहीं भी दे सकते हैं। After some time he return to collect the sack from his son and start his dishonest work. बेटे ने कहा, पिताजी आपने सब तरफ देखा लेकिन एक तरफ देखना भूल गए। तो यहाँ पर लिखेंगे द सन सेड फादर, आपने सब तरफ देखा, you looked all the way, लेकिन एक तरफ देखना भूल गए, but forgot to look at one side.
दोस्तों यह सिंपल पास्ट टेंस में है, यहाँ पर वर्ब टू यूज हुआ है, यहाँ पर भी वर्ब टू यूज हुआ है और इसे इन्फिनेटिव कहते हैं, टू लुक, यह बिल्कुल नहीं चेंज होगा। The son said, father you looked all the way but forgot to look at one side. आदमी डर के मारे बोरा गिरा दिया। तो दोस्तों गिरा दिया किस टेंस में है? Simple past tense, verb to use करना है। जब कोई कैच छोड़ देता है तो उसे क्या कहते हैं? ड्रॉप कर दिया। तो ड्रॉप का अर्थ होता है गिराना और यहां पर हो जाएगा ड्रॉप्ड, वर्ब टू। डर के मारे यानी कि डर से, तो यहां पर आउट ऑफ का यूज करना है, आउट ऑफ फियर यानी कि डर के मारे। मान लीजिए कि आपको बोलना हो ईर्ष्या के मारे, जलन के मारे, तो आउट ऑफ जेलसी भी आप लिख सकते हैं, out of fear, out of jealousy. आदमी डर के मारे बोरा गिरा दिया, तो यहां पर लिखेंगे the man dropped the sack out of fear, और यह सोचते हुए कि उसने किसी को देखा है, एंड यह सोचते हुए थिंकिंग that उसने किसी को देखा है, ही हैड सीन समवन। दोस्तों यहां पर देखा है, है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, लेकिन लिखेंगे पास्ट परफेक्ट टेंस में, क्योंकि दोस्तों जो पहला पार्ट है सेंटेंस का वो पास्ट टेंस में है, तो जो सेकंड पार्ट होगा वह भी पास्ट में ही होगा। और यह काम पहले हुआ है कि उसने किसी को देखा है ऐसा उसको लगा, तो जो काम थोड़ा पहले होता है तो उसमें हैड यूज करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे he had seen someone, comma दे देंगे, लिखेंगे सेड। आप चाहें तो एंड का भी यूज कर सकते हैं, एंड सेड किस ओर बेटा, तो यहाँ पर लिखेंगे विच साइड। अब यहाँ पर बॉय भी लिख सकते हैं, विच साइड बॉय या which side my son. The man dropped the sack out of fear and thinking that he had seen someone said, which side my son? तो उसका बेटा कहता है आप आकाश की ओर देखना और यह सोचना भूल गए कि सर्वशक्तिमान ईश्वर आपको देख रहा है। तो यहां पर लिखेंगे you forgot to look up यानी ऊपर देखना, टू द स्काई यानी कि आसमान की तरफ, और यह सोचना, एंड थिंक दैट सर्वशक्तिमान ईश्वर, द ऑलमाइटी गॉड आपको देख रहा है, इज वॉचिंग यू। वॉच का अर्थ हुआ ध्यान से देखना। You forgot to look up to the sky and think that the almighty God is watching you. बेटे की यह बात पिता के दिल को छू गई। यहां पर आप लिख सकते हैं this thought of his son touched the heart of the father. This thought of his son touched the heart of the father. दोस्तों आप यहां पर इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, he was touched या फिर moved by this thought of his son. He was touched by this thought of his son. उसने अनाज वहीं छोड़ दिया और घर लौट आया। तो दोस्तों यह किस टेंस में? सिंपल पास्ट टेंस में है। छोड़ना का लीव होता है और लीव का वर्ब टू होता है लेफ्ट, और लेफ्ट खुद में एक अलग वर्ड है, यानी लेफ्ट राइट भी होता है, बायां और दायां। तो यहां पर लिखेंगे he left the grain there और घर लौट आया and returned home. He left the grain there and returned home. उसने फिर कभी चोरी करने का विचार भी मन में नहीं लाया। तो यहां पर लिखेंगे he never even thought of stealing again.
He never even thought of stealing again. उसने सदा यह याद रखा कि ईश्वर की आंखें हमें प्रत्येक पल देखती है। तो यहां पर लिखेंगे he always remembered that the eyes of God हमें देखती है, सी अस प्रत्येक पल, एवरी मोमेंट। दोस्तों यहाँ दैट के पहले पास्ट है तो रूल के अनुसार यहाँ भी पास्ट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर प्रेजेंट में है क्योंकि दोस्तों यह एक सच बात है, इसे हम लोग बदल नहीं सकते कि ईश्वर की आंखें हमें प्रत्येक पल देखती है, यह अब भी हो रहा है, इसलिए यह चेंज नहीं होगा। He always remembered that the eyes of God see us every moment. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिए। साथ ही मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है ऑल राउंड नॉलेज। दोस्तों आप लोगों को एंड स्क्रीन के रूप में एक प्लेलिस्ट नजर आ रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.